उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्नलिखित सीखने में सक्षम हो जाएँगे। लोगों के शोषण से मुक्ति के अधिकारों के महत्व को समझने में, शोषण को रोकने वाले कानूनों को सूचीबद्ध करने में, पर्यावरण की सुरक्षा के कानूनों के महत्व की व्याख्या करने में। कानून और सामाजिक न्याय, परिचय। कानून की जरूरत। लोगों को शोषण से बचाने के लिए सरकार कुछ कानून बनाती है। ये कानून यह सुनिश्चित करने का प्रयास करते हैं कि बाजारों में अनुचित अभ्यासों को कम से कम किया जाए। मजदूरों को मेहनताना कम न मिले या उनको वाजिब मेहनताना मिले, यह सुनिश्चित करने के लिए न्यूनतम वेतन का एक कानून भी बनाया गया है। बाजार में उत्पादकों और उपभोक्ताओं के हितों की रक्षा करने के लिए भी कानून बनाए गए हैं। सरकार को यह भी सुनिश्चित करना होता है कि इन कानूनों को लागू किया जाए, जिसका मतलब है कि कानून पर अमल किया जाए। इन कानूनों को उस स्थिति में लागू करना और भी महत्वपूर्ण हो जाता है, जब इन्हें लागू करने और कायम रखने के लिए सरकार व्यक्तियों या निजी कंपनियों की गतिविधियों को नियंत्रित कर सकती है, ताकि सामाजिक न्याय को सुनिश्चित किया जा सके। भारतीय संविधान में दिए गए मौलिक अधिकार, जैसे शोषण से मुक्ति का अधिकार का अर्थ है कि किसी को भी कम मेहनताना पर काम करने या बंधुआ मजदूर के तौर पर काम करने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता है। संविधान यह भी कहता है कि 14 साल से कम उम्र के किसी भी बच्चे को किसी कारखाने या खदान या किसी अन्य खतरनाक व्यवसाय में काम पर नहीं रखा जाएगा। भोपाल गैस त्रासदी 2 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की रात को घटित भोपाल गैस त्रासदी मानव लापरवाही का एक दुखद उदाहरण है। इसने घातक वायु प्रदूषण उत्पन्न किया, जिसने 5000 लोगों की जान ली और कई हजार लोगों को बीमार और विकलांग बना दिया। यह सब भोपाल स्थित यूनियन कार्बाइड संयंत्र से जहरीली गैस मिथाइल आइसोसाइनाइड मिक के अचानक रिसने के कारण घटित हुआ। रिसाव 40 मिनट तक जारी रहा और सुबह की हल्की हवा के प्रभाव के कारण पुराने भोपाल के आसपास के इलाकों में जहरीली गैस तेजी से फैल गई, जिसने हजारों लोगों और जानवरों को मौत के घाट उतार दिया।
गैस ने पीने के पानी, मिट्टी को प्रदूषित किया और गर्भवती महिलाओं के भ्रूण, नवजात शिशुओं, बच्चों और बूढ़े लोगों पर प्रतिकूल प्रभाव भी डाला। लगभग 200 महिलाओं ने मृत बच्चों को जन्म दिया और लगभग 400 बच्चे जन्म के कुछ घंटों के भीतर मर गए। लगभग सैतालीस गर्भवती महिलाएँ तत्काल गर्भपात से पीड़ित हुईं और कई महिलाओं ने स्वैच्छिक गर्भपात कराया।
प्रतिशत।
आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार लगभग दस हज़ार लोग स्थायी रूप से और लगभग तीस हज़ार लोग आंशिक रूप से विकलांग हो गए। लगभग डेढ़ लाख लोग मामूली विकलांगता से पीड़ित हैं। जीवित बच निकलने वाले नवजात शिशुओं के यकृतों पर नीले रंग के धब्बे हो गए और गंभीर खांसी, श्वास विकारों, आँख की बीमारियों से पीड़ित हैं। यह त्रासदी मानवता के लिए एक चेतावनी थी कि जहरीली गैसों के उत्पादन पर रोक लगाई जाए, उनके भंडारण और उपयोग पर अत्याधिक सावधानी बरती जाए और युद्ध स्तर पर ऐसी त्रासदियों से बचने और सुरक्षित रूप से प्रबंध करने के लिए उचित व्यवस्था की जाए। भोपाल गैस त्रासदी के पीड़ित अभी भी न्याय के लिए संघर्ष कर रहे हैं। कीटनाशक कारखाने के स्वामित्व वाली कंपनी यूनियन कार्बाइड यूसी ने त्रासदी के इतने सारे साफ़ सबूतों के बावजूद भी अपनी गलती मानने से इनकार कर दिया। यूनियन कार्बाइड यूसी इस त्रासदी से बच निकलने वाले लोगों को न्यूनतम मुआवजों का भुगतान करने के बाद फरार हो गई। 24 वर्षों के बाद भी जीवित बच निकलने वाले लोग न्याय, पीने के सुरक्षित पानी, स्वास्थ्य सुविधाओं और यूनियन कार्बाइड के जहर से ग्रस्त लोगों की नौकरियों के लिए मजदूर की कीमत। भारत में उत्पादन संयंत्र स्थापित करने में विदेशी कंपनियों के लाभ। सस्ता श्रम। कंपनियाँ अमेरिका जैसे देशों में जो मजदूरी देती हैं, वे भारत में मजदूरों की मजदूरी से बहुत ज़्यादा है। कम वेतन पर कंपनियाँ ज़्यादा घंटों तक काम ले सकती हैं। यहाँ मजदूरों के लिए आवास जैसी दूसरी चीज़ों पर भी खर्चे कम होते हैं। इस तरह कंपनियाँ यहाँ कम लागत पर ज़्यादा मुनाफा कमा सकती हैं। लागत में कटौती के तरीके इससे भी खतरनाक हो सकते हैं।
सुरक्षा उपायों में कटौती सहित निम्न स्तरीय कार्यकारी परिस्थितियों का उपयोग लागत में कटौती करने के लिए किया जाता है। एक मजदूर की कीमत क्या होती है? विदेशी कंपनियाँ सस्ते श्रम के कारण भारत आती हैं। अमेरिका में मजदूरी भारत जैसे गरीब देशों के श्रमिकों की तुलना में अधिक है। कंपनियों को कम कीमत पर ज़्यादा घंटों तक काम ले सकती हैं। चूँकि हमारे यहाँ बेरोजगारी इतनी ज़्यादा है कि थोड़ी सी तनख्वाह के बदले न जाने कितने लोग असुरक्षित स्थितियों में भी काम करने को तैयार हो जाते हैं। सुरक्षा कानूनों का क्रियान्वयन। सुरक्षा कानूनों का क्रियान्वयन। यह सुनिश्चित करना सरकार की ज़िम्मेदारी है कि सुरक्षा कानूनों को लागू किया जाए। यह सुनिश्चित करना भी सरकार की ज़िम्मेदारी है कि अनुच्छेद 21 में दिए गए जीवन के अधिकार का उल्लंघन ना हो। लोगों के हितों की रक्षा करने के बजाय सरकार और निजी कंपनियाँ दोनों ने ही उनकी सुरक्षा को नजरअंदाज किया। भारत में स्थानीय और विदेशी व्यवसायों के औद्योगीकरण के साथ मजदूरों के अधिकारों की रक्षा करने वाले कानूनों और उनके बेहतर क्रियान्वयन की सख्त आवश्यकता है। पर्यावरण की रक्षा के लिए नए कानून। उन्नीस सौ चौरासी में हमारे पास पर्यावरण की रक्षा के लिए बहुत कम कानून थे और ये कानून बड़ी मुश्किल से लागू होते थे। पर्यावरण को एक मुफ़्त चीज़ माना जाता था और उद्योग बिना किसी प्रतिबंध के पर्यावरण, विशेष रूप से हवा और पानी को प्रदूषित कर रहे थे। पर्यावरण को नुकसान पहुँचाने के लिए प्रदूषण फैलाने वालों को ही जिम्मेदार माना जाने लगा। प्रदूषण पर अंकुश लगाने, नदियों को साफ़ रखने और जो दोषी हैं उन पर भारी जुर्माना लगाने के लिए कानूनों और प्रक्रियाओं का तय करने में सरकार एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। जन सुविधा के रूप में पर्यावरण। भारत में पर्यावरणीय मुद्दों से यह बात सामने आई है कि मध्य वर्ग के लोगों के बीच पर्यावरण की बढ़ती चिंता अक्सर गरीबों की पीड़ा पर होती है। अब चुनौती ऐसे समाधान ढूँढने की है जिनमें स्वच्छ वातावरण का लाभ सभी को मिल सके।
सरकार को चाहिए कि वह कारखानों को धीरे धीरे स्वच्छ तकनीकों को अपनाने में प्रोत्साहन और मदद दे। इस तरह मजदूरों के रोज़गार भी बच जाएँगे और कारखानों के आसपास रहने वाले समुदायों व मजदूरों दोनों को सुरक्षित पर्यावरण का अधिकार भी मिल जाएगा। निष्कर्ष, चाहे बाज़ार हो, दफ्तर हो या कोई कारखाना हो, बहुत सारी स्थितियों में लोगों को गलत तौर तरीकों से बचाने के लिए कानून ज़रूरी होते हैं। कमज़ोर और सही ढंग से न लागू किए गए कानून भारी नुकसान पहुँचा सकते हैं। सरकार कई तरीकों से एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, क्योंकि आम लोग भी निजी कंपनियों और सरकार दोनों पर समाज के हित में काम करने के लिए दबाव डाल सकते हैं। सारांश, हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। यह सुनिश्चित करना न्यायिक व्यवस्था और सरकार की ज़िम्मेदारी है कि सामाजिक न्याय व्यापक हो और सभी नागरिक अपने अधिकार सिद्ध कर सके। लोगों को शोषण से बचाने के लिए सरकार कुछ कानून बनाती है। सरकार ने मजदूरों के मजदूरी, मजदूर व सुरक्षा उपाय, उपभोक्ता संरक्षण, उत्पादों की कीमत, पर्यावरण संरक्षण, बाल श्रम और व्यापार, श्रमिक संघों पर विविध कानून बनाए हैं। यह सुनिश्चित करना भी सरकार की ज़िम्मेदारी है कि अनुच्छेद 21 में दिए गए जीवन के अधिकार का उल्लंघन ना हो।